हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर सिक्सटीन, ये आपकी एसएसटी की worksheet है। तो पहले इसे आप लोग अच्छे से लेबल कर लेंगे, अपनी क्लास, अपना नाम, टीचर का नाम, डेट आप लोग लिख लेंगे। आज हम लोग ग्राम सभा के बारे में पढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें देखिए इस तरह से आपने ना ये पेपरों में, मतलब न्यूज़पेपर में या फिर टीवी में या फिर कोई नाटक वगैरह चल रहा हो पुराने ज़माने का, उसमें ख़ासतौर से पुरानी फिल्मों में तो आपने ज़रूर देखा होगा इस तरह से कि गाँव में ऐसे पीपल का या नीम का बड़ा सा पेड़ है जिसके चारों तरफ ऐसे मिट्टी का वो बना हुआ है, उस पर देखिए चार पंच बैठ जाते हैं आके, वैसे पांच लोग होते हैं तभी इन्हें पंच कहा जाता है, है ना। तो ये पांच लोग बड़े-बड़े बैठते हैं, इसके एक मुखिया होता है जिसे सरपंच कहा जाता है कि उन पांचों का सबसे हेड होता है, और फिर बाकी सारे गांव के लोग इस तरह से खड़े रहते हैं या कभी कदार बैठे हुए भी होते हैं। हम्म। और जो दोषी होता है, जिसने कोई गलत काम किया होता है, जिसके हक में या जिसके खिलाफ कोई सुनवाई की जाती है, वो इधर इस साइड में और इस साइड में खड़े हुए होते हैं दोनों पक्ष, है ना। तो इस तरह से आपने ये चीज़ पिक्चरों में देखी होगी। अब मैंने आपको बताया है, अगर आप इमेजिन करें तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्या बात कर रही हूँ। ठीक, चलिए अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं इसके बारे में। यहाँ क्या लिखा है, ग्राम सभा उन सभी वयस्कों की एक बैठक है जो ग्राम पंचायत के अंतर्गत आए क्षेत्र में रहते हैं। यानी कि ग्राम सभा उन लोगों की बैठक होती है जो कि ग्राम पंचायत के अंतर्गत क्षेत्र में रहते हैं। यानी ये ग्राम पंचायत का क्षेत्र है, इसके अंदर ही यहाँ बॉर्डर तक के जितने लोग रह रहे हैं ये सब इस ग्राम पंचायत के हिस्सा होंगे। ये केवल एक गांव या कुछ गांव का हो सकता है, यानी कि ये सिर्फ कुछ गांव के होते हैं, मतलब ये एक गांव है इसकी अपनी होगी, ये एक गांव है इसकी अपनी होगी, यहाँ पे एक और गांव है इसका अपना होगा, कोई किसी के साथ इंटरफियर नहीं करते, ठीक है। और अगर मान लीजिए दो गांव के बीच में कोई बात होती है तो दोनों गांव के पंचों को बैठाला जाता है एक साथ और फिर दोनों की सुनवाई की जाती है। या फिर कभी कभी ऐसा होता है कि इस गांव में इसके उसमें हो जाता है या अलग होता है, वैसे अलग नहीं होता है, जनरली दोनों गांव को एक साथ खड़ा किया जाता है और पंचों को भी एक साथ बैठाला जाता है और फिर उनके आपसी निर्णय से ही बात को करा जाता है सॉल्व। अब यहाँ लिखा है कुछ राज्यों में प्रत्येक गांव के लिए एक गांव की बैठक आयोजित की जाती है। यानी हर गांव के में, मतलब जो राज्य है उसमें हर गांव की अपनी अलग-अलग बैठक होती है। भाई एक बड़ा राज्य होता है उसके अंदर छत्तीस सौ गांव होते हैं, छोटे छोटे छोटी छोटी, हम्म, तो उनकी अपनी अलग-अलग बैठक होती है, वो आयोजित की जाती है। कोई भी व्यक्ति जो 18 साल या उससे अधिक का है, जिसे वोट देने का अधिकार है, वह उस ग्राम सभा का सदस्य है, ठीक है। यानी जो भी वोट दे सकता है वो उसका सदस्य बन सकता है। हम्म? अब आगे क्या लिखा है, ग्राम सभा या ग्राम पंचायत को उसकी भूमिका निभाने और जिम्मेदार बनाने के लिए महत्वपूर्ण कारक है। यानी ग्राम सभा जो है वो क्या है, ग्राम पंचायत को कि भाई ग्राम पंचायत अपना काम सही तरीके से करे, उसकी जो भूमिका है वो उसे सही ढंग से निभाए, उसके लिए ग्राम सभा बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये वे स्थान है जहाँ ग्राम पंचायत के काम के लिए सभी योजनाओं सभी योजनाओं को लोगों के सामने रखा जाता है। यानी कि अब गांव में क्या-क्या होना चाहिए, गांव की भलाई कैसे हो सकती है, या गांव में कुछ गलत हो रहा है तो उसको कैसे रोका जाना चाहिए, इन सब चीज़ों को नज़र रखते हुए यहाँ पे बात की जाती है। और सारे प्लान्स वगैरह जो भी है वो भी वहीं रखे जाते हैं। भाई ये प्लान है, आप बताइए इसको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें इसमें दिखाई जाती हैं। ग्राम सभा पंचायत को गलत काम करने से रोकती है, जैसे धन का दुरुपयोग या कुछ लोगों के पक्ष में लेना। यानी कि मतलब अब मान लीजिए मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मैं चार बच्चों को कहूँ नहीं नहीं भैया ये तो मेरे बहुत अच्छे बच्चे हैं, ये तीनों मेरी वीडियो भी देखते हैं, मुझे लाइक भी करते हैं, मेरी वीडियो को शेयर भी करते हैं, और मैं आपको कहूँ नहीं आप तो अच्छे नहीं हैं, तो ये कोई गलत बात हो जाएगी ना भाई। मुझे क्या पता कि जो ये तीन बच्चे जिन्हें मैं अच्छा कह रही हूँ वो सचमुच कर भी रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हम्म। तो इस काम से रोकते हैं कि भैया आप लोग पक्षपात नहीं करेंगे और पैसों का गलत उपयोग भी नहीं करेंगे। ये चुने हुए प्रतिनिधियों पर नज़र रखने और उन्हें चुने गए व्यक्तियों के प्रति जिम्मेदार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी कि भाई हमने आपको चुना है, अब आप हमारे हक में काम तो कीजिए। इस चीज़ का ख्याल रखती है कि हमने भाई इसको अपना लीडर बनाया, इसको अपना प्रतिनिधि चुना, तो ये हमारे हक में कुछ काम कर भी रहा है या बस उल्लू बना के बैठ गया हमें। इस चीज़ की भी जिम्मेदारी कौन रखती है, ग्राम सभा रखती है। इसके बाद यहाँ लिखा है कुछ राज्यों में ग्राम सभाएं निर्माण और विकास समिति जैसी समितियां बनाती हैं। यानी कुछ गांव ऐसे भी हैं जहाँ पे ये जो आपकी ग्राम पंचायत है या ग्राम सभा जो है, ठीक है, ग्राम सभा जो है उस चीज़ का भी ख्याल रखती है कि कौन कौन से निर्माण के लिए क्या नीति बनाना चाहिए, किस तरह से हम अपने गांव का विकास कर सकते हैं, किस तरह हम अच्छी अच्छी सड़कें बना सकते हैं, किस तरह से हम सड़कों के किनारे पेड़ लगा के उसको हरा हरा कर सकते हैं, किस तरह से हम और बहुत सारी चीज़ें सड़क दुर्घटना को रोक सकते हैं, किस तरह से हम अपनी सड़क को मेंटेन करें कि गांव के लोग सड़क पे ना आएँ। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम जब कार से जा रहे होते हैं तो सडनली मतलब एकदम ही से गांव के लोग आ जाते हैं रोड पे, जिससे एक्सीडेंट होने का ख़तरा है। तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखने का किसका काम है, सब ये काम ग्राम सभा करती है। इन समितियों में ग्राम सभा के कुछ सदस्य और ग्राम पंचायत के कुछ सदस्य शामिल होते हैं। इन दोनों में यानी ये जो इस तरह की सभाएं बनती हैं इसमें दोनों तरह के लोग शामिल होते हैं, ग्राम पंचायत के लोग भी होते हैं और ग्राम सभा के लोग भी होते हैं, जो विशिष्ट कार्यों को करने के लिए मिलकर काम करते हैं। यानी अच्छे अच्छे कामों को करने के लिए दोनों लोग मिलकर काम करते हैं कि भाई अब हम दोनों साथी बाराती मतलब मिलकर दोनों लोग काम करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ तक हमने इसे पढ़ लिया, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। अब आपका पहला क्वेश्चन लिखा है ग्राम सभा क्या है, यानी ग्राम सभा किसे कहा जाता है और क्या है ग्राम सभा। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं।
आप पहले का आंसर यहाँ से लिख लेंगे। ग्राम सभा उन सभी वयस्कों की एक बैठक है जो ग्राम पंचायत द्वारा कवर किए गए क्षेत्र में रहते हैं, यानी उस क्षेत्र में रहते हैं जो कि ग्राम पंचायत के अंतर्गत आता है। ठीक है, उन सब की मिलकर एक बैठक बनती है जिसको हम लोग ग्राम सभा कहते हैं। तो आप इसे कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका दूसरा क्वेश्चन यहाँ लिखा है, ग्राम सभा के सदस्य कौन हो सकता है, यानी कौन ऐसा व्यक्ति है जो ग्राम सभा का सदस्य बन सकता है। क्या मैं और आप ग्राम सभा के सदस्य बन सकते हैं? तो हम और आप नहीं बन सकते। क्यों? नंबर वन तो यही बात है कि जो ग्राम सभा का सदस्य बनेगा वो उस गांव में रहने वाला होना चाहिए, जबकि हम तो उस गांव के रहने वाले ही नहीं है, है ना। दूसरी चीज़, मैं तो बन भी सकती हूँ क्योंकि मैं एटीन प्लस हूँ, हम्म, लेकिन क्या आप बन सकते हैं? नहीं बन सकते। क्यों? क्योंकि तो अभी तो फिफ्टीन प्लस भी नहीं है, यानी आप सबकी उम्र पंद्रह साल से तो कम ही है, है ना। तो इस तरह से आप नहीं बन सकते। लेकिन ये ग्राम सभा होता है क्या है और कौन इसका सदस्य होता है, तो चलिए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि कोई भी जो 18 वर्ष या उससे अधिक आयु का है, जिसे वोट देने का अधिकार है, वह ग्राम सभा का सदस्य है। ठीक है, यानी कि जो मतलब आपका पहले बता दिया गया कि उसका उस क्षेत्र में रहना भी बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जब वो ग्राम पंचायत ग्राम सभा क्षेत्र का सदस्य होगा तो ही वो ग्राम सभा में आ सकता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका यहाँ तीसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है, ग्राम सभा की भूमिका क्या है, यानी कि ग्राम सभा क्या भूमिका निभाती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि ग्राम सभा जो है वो मेन क्या काम करती है। आपका आखिरी आंसर है, इसमें आप लिखेंगे ये चुने हुए प्रतिनिधियों पर नज़र रखने और उन्हें चुने हुए व्यक्तियों के प्रति जिम्मेदार बनाने का महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी कि जो भी काम हमने जिन प्रतिनिधियों को चुना है वो अपना काम सही तरीके से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे हैं तो क्यों नहीं कर रहे हैं, या पैसों का दुरुपयोग तो नहीं कर रहे हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर नज़र रखने का काम कौन करता है, आपका ग्राम सभा करती है। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग इसे लिख लेंगे। तो आज की worksheet को यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.